हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही होगी। जैसा कि UPSI में आप लोग अपडेट मांग रहे थे कि केस की अपडेट क्या है, ठीक है ना। केस की सुनवाई 28 फरवरी मतलब फरवरी को थी, तो उसमें क्या कुछ हुआ इस पर आप लोग कमेंट कर रहे थे और कमेंट में आप लोगों ने यही पूछा था कि 28 तारीख के कोर्ट केस में क्या हुआ। तो देखिए, मैं आप लोगों को ये स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि अब की बार पैंतालीस इक्यासी जो कि सोनू परिहार जी की रिट है, ठीक ना, तो उन्होंने बताया है सोनू परिहार जी ने कि अब की बार बहुत ही तीखी जो बहस है वो कोर्ट में हुई है, ठीक ना। कोर्ट नंबर शायद पाँच था, बेंच आईडी तीन हज़ार आठ, ठीक ना, और ये लखनऊ बेंच में डाला हुआ केस था पैंतालीस इक्यासी, सोनू परिहार जी व उनके साथ में कुछ अन्य कैंडिडेट इसमें शामिल हैं। वही लोग इसका संचालन कर रहे हैं और बहुत अच्छे तरीके से इस केस को देख रहे हैं सोनू परिहार जी। तो देखिए, उन्होंने जो बताया है वो यही बताया है कि अब की बार बहुत ही तीखी बहस हुई, यहाँ तक कि एक फटकार भी भर्ती बोर्ड का जो वकील है उसको जज साहब ने लगा दी। जज साहब ने वकील से कहा है कि जब हमने पूरा मामला कोर्ट संख्या आ, मतलब कोर्ट मतलब केस संख्या कोर्ट केस संख्या सैंतीस सैंतीस के अधीन पूरी भर्ती को कर रखा है, तो आप लोगों को इंतजार करना चाहिए था। जो आप लोगों ने ज्वाइनिंग दे दी है ना, ज्वाइनिंग दे दी है और ज्वाइन लेटर पहुंचा दिए गए हैं, ज्वाइन लेटर प्रदान कर दिए गए हैं कैंडिडेट को, तो ये जो ज्वाइनिंग देने की बात आप लोगों ने की है ये किस बिहाफ पे की है, ठीक है ना। पूरा जो केस है वो केस संख्या सैंतीस सैंतीस के अधीन काम कर रहा है और आप लोगों को पहले से भी पता है, पहली सुनवाई में ही पूरी भर्ती को केस संख्या सैंतीस सैंतीस के साथ में जोड़ दिया गया था। तो ऐसे में उन्होंने ये कहा है कि आपको किसने बोला कि आप लोग ज्वाइनिंग दें। अच्छा, अगर आप लोगों ने ज्वाइनिंग दे दी है तो अपने रिस्क पे देना ज्वाइनिंग, यहां तक बोला गया है कि अपने रिस्क पे ज्वाइनिंग देना। तो क्या भर्ती बोर्ड जो है वो बच्चों को ज्वाइन करा के, ज्वाइन तो करा दिया है, ठीक है ना, ट्रेनिंग पे नहीं भेजेगा, भेजेगा, ट्रेनिंग पर ये लोग जाएंगे, लेकिन सुनवाई जो हुई है उसमें जज साहब ने फटकारा है भर्ती बोर्ड के वकील को। इतना हुआ था ये मामला। अब ऐसे में जो सवाल उठ के आते हैं, तो क्या भर्ती बोर्ड बच्चों को तेरह तारीख से ट्रेनिंग नहीं कराएगा? कराएगा तेरह तारीख से ही ट्रेनिंग, बच्चों को वो बुलाएगा। इतना काम किया है तो उसे पूर्ण विश्वास होगा भाई, ठीक ना। भर्ती बोर्ड को, सरकार को पूर्ण विश्वास होगा कोर्ट के ऊपर कि जो कोर्ट का डिसीजन है वो फेरबदल नहीं होगा, कोर्ट का जो डिसीजन है वो स्टेबल होगा, इसलिए ये लोग ज्वाइनिंग करा के ट्रेनिंग पे भेजेंगे। ज्वाइनिंग तो करा दी इन्होंने, ज्वाइन लेटर प्रदान कर दिए, ठीक है ना। <coughs> अब तेरह तारीख से स्टार्टिंग भी है, तो ऐसे में दोस्तों क्या कुछ जो फेरबदल है वो हो सकता है। तो आप लोगों ने सुना भी होगा, दो दो साल तीन तीन साल ट्रेनिंग के बाद में सर्विस करा के भी बच्चों को वापस बुला लिया गया है, क्योंकि कोर्ट का डिसीजन जो होता है ना उसके सामने सभी जो है वो नीचे होते हैं, ठीक है ना। क्योंकि इंडियन जो कोर्ट्स हैं यानी कि भारतीय जो अदालतें हैं वो पूरी तरीके से स्वतंत्र हैं और उन्होंने कई बार सरकार के अगेंस्ट भी फैसले दिए हैं। तो आप लोग कोई उम्मीद मत रखिएगा, लेकिन एक झूठी उम्मीद आप लोग कायम रख सकते हैं, ठीक ना। अब मैंने बोला था पिछली वीडियो में, देखिए मुझे नहीं लगता कुछ हो पाएगा, अभी भी कह रहा हूं मुझे नहीं लगता कुछ हो पाएगा, लेकिन एक झूठी उम्मीद हम इस भर्ती से जुड़ी हुई रख सकते हैं। वो झूठी उम्मीद ये हो सकती है कि होने के लिए बहुत कुछ हो सकता है, ठीक ना। तो फिलहाल जो कोर्ट का वाकया है मैंने आप लोगों को बता दिया है। कोर्ट में जज साहब ने भर्ती बोर्ड के वकील को फटकार दिया है और फटकार के ये कहा है आपको किसने अधिकार दिया, ठीक ना, ज्वाइनिंग देने का। अगर दे दिया है तो अपने रिस्क पे आप लोग ज्वाइनिंग देना, ठीक ना। होने के लिए कुछ भी हो सकता है। तो इससे एक चीज स्पष्ट हो जाती है कि कहीं ना कहीं कोर्ट भी ये मानता है कि इस भर्ती में स्कैम हुआ है, नकल हुई है, और नकल क्यों ना हुई हो, 170 से ज़्यादा कैंडिडेट इसमें जो है वो नकल में लिप्त पाए गए हैं। तो कैसे आप लोग इस भर्ती को ये कह सकते हो कि पारदर्शी है, सेफ है, या इसमें किसी प्रकार की कोई नकल नहीं हुई है। तो बिल्कुल हुई है, ये मैं भी एक्सेप्ट कर रहा हूँ, ये आप भी एक्सेप्ट कर रहे हैं, यहाँ तक कि भर्ती बोर्ड भी ये एक्सेप्ट कर चुका है। जब वो जो कंपनी है ब्लैक लिस्टेड है सभी स्टेट में, तो तुमने उसे एग्जाम कराने का टेंडर ही क्यों दिया? ब्लैक लिस्टेड को एग्जाम कराने का मतलब साफ समझ रहे हैं, सरकार की मिली मिली जो साठ गांठ है वो हो सकती है। तो देखिए ये वक्तव्य थे जो कोर्ट के, मैंने आप लोगों को पहुंचा दिए हैं, और भी आप लोगों को जो भी अपडेट होगी मैं समय समय पे पहुंचाता रहूंगा। जय हिंद।